समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव अब बिल्कुल मंझे हुए नेता हो गए हैं। वो अखिलेश यादव जिनको लेकर यह कहा जाता था कि वो लगातार चुनाव हार रहे हैं, 2014 से लगाकर अभी तक उनकी पार्टी का प्रदर्शन खराब माना जाता था, लेकिन 2024 में अखिलेश यादव ने सारे सियासी पंडितों को बता दिया कि अखिलेश यादव के अंदर रणनीतिक कौशल आज भी है और वो मुलायम सिंह यादव के बेटे हैं। दोस्तों, अखिलेश यादव ने अपने दम पर सैंतीस सीटें जीतकर Lok Sabha के अंदर तीसरी सबसे बड़ी पार्टी बनकर यह दिखा दिया कि अखिलेश यादव का दम अभी बरकरार है और वो सत्ता से टकराने का माद्दा रखते हैं। अयोध्या जैसी सीट पर जहां हिंदुत्व प्रबल था, जहां राम मंदिर बना था, वहां भी अखिलेश यादव की पार्टी ने भाजपा को चुनाव हरा दिया और चुनाव किसी ऐसे वैसे को नहीं बल्कि लल्लू सिंह को हराया जो लगातार दो बार से सांसद थे। अयोध्या में राम मंदिर था, राम नाम की लहर थी, इसके बावजूद एक सामान्य सीट पर अखिलेश यादव ने दलित बिरादरी के अवधेश पासी को उतारकर चुनाव जिताया, सांसद बनाया और आज अयोध्या अवधेश पासी की वजह से चर्चाओं में है। अखिलेश यादव सिर्फ यहीं तक नहीं रुके, Lok Sabha में अवधेश प्रसाद को उन्होंने अपने बगल में बिठाया और यह संदेश भी दिया कि देखिए अयोध्या में किस तरह हमने भारतीय जनता पार्टी को हराया है। हम एक तरफ संविधान के साथ चलते हैं तो दूसरी तरफ हर जाति हर धर्म के बारे में सोचते हैं, उसकी बात करते हैं। और अब अखिलेश यादव ने जो अपना नया दांव चल दिया है वो भारतीय जनता पार्टी के लिए बड़ी टेंशन है। स्पीकर के पद पर भले ही भारतीय जनता पार्टी ओम बिरला को जिताने में कामयाब हो गई हो, लेकिन डिप्टी स्पीकर के पद के लिए अखिलेश यादव ने अवधेश प्रसाद का नाम आगे करके भारतीय जनता पार्टी के लिए मुश्किल खड़ी कर दी है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी अब अवधेश प्रसाद के नाम का विरोध नहीं कर सकती क्योंकि वो दलित बिरादरी से आते हैं। अगर अवधेश प्रसाद के नाम का विरोध भारतीय जनता पार्टी ने किया तो जाहिर सी बात है कि दलितों की नाराजगी भी उसको झेलनी पड़ेगी और इस बात को भाजपा भी समझ रही है और इंडिया गठबंधन के तमाम दल भी जानते हैं कि अखिलेश यादव के इस दांव के सामने भारतीय जनता पार्टी के हौसले, भारतीय जनता पार्टी की सारी रणनीति पस्त हो गई है। अब दोस्तों, अगर अखिलेश यादव और पूरा इंडिया गठबंधन मिलकर अवधेश प्रसाद को स्पीकर बनाने में कामयाब हो जाता है तो आप ये मानिए कि आने वाले वक्त में इसका फायदा भी समाजवादी पार्टी और इंडिया गठबंधन को जरूर मिलेगा। दोस्तों, अखिलेश यादव जिस पीडीए फॉर्मूले के साथ काम कर रहे हैं उसने उनकी काफी मदद की है। इंडिया गठबंधन Uttar Pradesh में 43 सीटें जीता है और अखिलेश यादव की पार्टी खुद सैंतीस सीटें जीती है। अखिलेश यादव और डिंपल यादव दोनों खुद सांसद बन गए हैं। इसके अलावा कई ऐसी सीटें जहां पर यह माना जा रहा था कि भारतीय जनता पार्टी बेहद मजबूत स्थिति में है, पीडीए कार्ड की वजह से वहां भी समाजवादी पार्टी और कांग्रेस की जीत देखने को मिली है। और अब अखिलेश यादव ने सीधे-सीधे Uttar Pradesh के विधानसभा चुनाव की भी तैयारियां शुरू कर दी हैं। अवधेश प्रसाद के नाम को आगे करके अखिलेश यादव ने उस वोट बैंक में भी सेंधमारी करना शुरू कर दिया है जिसे मायावती का वोट बैंक माना जाता था। यानी अगर अवधेश प्रसाद डिप्टी स्पीकर बने तो इसका फायदा आज नहीं बल्कि 2027 के विधानसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी को जरूर मिलेगा, क्योंकि वो समाजवादी पार्टी जिसके साथ यादव और मुस्लिम एक तरफा रहते हैं, उसके साथ Lok Sabha चुनाव में कई छोटी-छोटी जातियों का भी समर्थन देखने को मिला और अब दलितों का भी एक बड़ा वर्ग अखिलेश यादव के साथ खड़ा नजर आता है। ऐसे में अवधेश प्रसाद का नाम आगे करना अखिलेश यादव की एक बड़ी रणनीति है और अखिलेश यादव ने यह फैसला लेकर हर किसी को चौंका दिया है। जाहिर सी बात है कि अखिलेश यादव जिस पीडीए फॉर्मूले को लेकर आगे चल रहे हैं, वो पीडीए फॉर्मूला लंबे वक्त तक अखिलेश यादव उसको अपनाते रहेंगे। आने वाले चुनावों में भी जब अखिलेश यादव टिकट बांटेंगे तो पीडीए का फॉर्मूला ही फॉलो किया जाएगा। फिलहाल अवधेश प्रसाद का नाम डिप्टी स्पीकर पद के लिए आगे बढ़ा दिया गया है और अब देखना है कि भारतीय जनता पार्टी क्या करती है, क्या डिप्टी स्पीकर अवधेश प्रसाद बन जाएंगे या फिर भाजपा इसमें कोई अड़चने पैदा करने की कोशिश कर सकती है। दोस्तों, ये खबर आप मेरे साथ ulta chasma uc पर देख रहे थे। मेरा नाम चंद्रकांत है।